So hello friends, welcome to Learning Way. So guys, आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं citizenship को लेकर के। citizenship की जब भी बात आती है तो हम उठाते हैं अपना indianconstitution और उसका देखते हैं भाग दो। हमारे constitution में 25 भाग हैं और 25 भाग में भाग दो में जो बात करी गई है वो बात करी गई है citizenship यानी नागरिकता को लेकर के। तो अब समझते हैं कि ये नागरिकता होती क्या है। तो देखिए, किसी भी देश की बात करें या India की स्पेशली मैं बात कर रहा हूं, तो यहां पे आपको देखने को मिलेंगे तीन तरह के लोग। एक तो वो होंगे जो नॉर्मल पर्सन, जो बाहर किसी और देश से घूमने आए होंगे, या अगर हम बात करें कि भाई कोई नेपाल से आया, बांग्लादेश से आया एंड सो ऑन। फिर दूसरे जो होते हैं वो होते हैं सिटीजन, और फिर उसके बाद हम बात कर लेते हैं माइनॉरिटीज को लेकर के। अब माइनॉरिटीज जो होते हैं वो दो तरह से बांटे जाते हैं, या फिर वो रिलीजन में उनकी तादाद कम हो या फिर भाषा के आधार पे उनकी तादाद कम हो, तो वो माइनॉरिटीज में आते हैं। सिटीजन क्या होते हैं? सिटीजन देखिए क्या होता है कि सबका एक क्या होता है, अपना अधिकार होता है। किसी भी देश में अगर कोई रहता है और वो वहां का नागरिक है तो उस देश में जो कानून चल रहे होंगे, जो नियम बना रखे होंगे, वो आपको फॉलो करने पड़ेंगे और जो अधिकार मिल रहे होंगे वो अधिकार भी आपको मिलेंगे। अब इसमें क्या होता है, जैसे कि अगर हम बात कर लेते हैं वोटर आईडी को लेकर के, आधार कार्ड को लेकर के, तो ये क्या है, ये आपके प्रूफ है कि आप इस देश के नागरिक हैं। और इसके साथ साथ क्या होता है कि भाई जो भी सरकार नौकरी निकालती है तो वो आपको नौकरीज मिल सकती हैं, या अगर आप राजनीति में आना चाहें तो राजनीति में भी आ सकते हैं। इसी के साथ साथ अब हम शुरू करते हैं यहाँ पे सबसे पहला आर्टिकल, article 5। Article 5 की बात करी जाए तो देखिए इसमें क्या कहा गया है कि संविधान के प्रारंभ में नागरिकता। अब संविधान के प्रारंभ को लेकर के बात करें तो ये तो आपको पता ही है ना कि 26 जनवरी सन 1950 में लागू हुआ था। एडॉप्ट हमने कर लिया था, एडॉप्ट हमने नवंबर उन्नीस सौ उनचास में कर लिया था, लेकिन हमने लागू इसलिए नहीं करा था क्योंकि देखिए हम लोगों ने क्या सोचा था कि हम 26 जनवरी 1947 को आजादी ले लेंगे, ठीक है, लेकिन ऐसा हो नहीं पाया और हमें आजादी मिली 15 अगस्त 1947 को। लेकिन एक वर्ड रह गया 26 जनवरी, 26 जनवरी, तो क्या करा जाए, तो उस दिन क्या करा गया, constitution को लागू कर दिया गया। अब देखिए जब संविधान के प्रारंभ में बात कही गई तो यह बताया गया कि जो भारत के क्षेत्र में पैदा हो वो भारत का नागरिक होगा। और दूसरी बात क्या कहेगी कि जिनके माता-पिता में से कोई एक भारत में पैदा हुआ होगा वो भी क्या होगा, भारत का नागरिक होगा, है ना। और तीसरी बात, जो ऐसे प्रारंभ से ठीक पहले कम से कम 5 साल तक भारत के क्षेत्र में समान रूप से निवासी रहे हो वह भारत का नागरिक होगा। जब संविधान प्रारंभ हुआ था तो उससे 5 साल पहले अगर कोई भारत में रह रहा है तो वो भी भारत का नागरिक होगा। तो इन तीनों में से कोई एक कंडीशन भी अगर कोई सेटिस्फाई करता है तो वो भारत का नागरिक होगा। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं आर्टिकल 6 को लेकर के। अब आर्टिकल 6 में कहा गया है कि पाकिस्तान से भारत आए कुछ व्यक्तियों के नागरिकता के अधिकार।
है ना, जो पाकिस्तान से भारत आए थे, तो उनके लिए क्या कहा गया कि भाई 19 जुलाई 1948 से अगर आप पहले आए हो तो आपको नागरिकता मिल जाएगी। और फिर इसी के साथ साथ यहाँ पे एक दूसरी बात कही गई, अगर कोई 19 जुलाई 1948 के बाद आया है तो उसको क्या करना पड़ेगा भाई, छह महीने का आपको वेट करना पड़ेगा। एक रजिस्ट्रेशन होता था जिसको बोलते थे सिक्स मंथ परमिट, ठीक है, आप छह महीने इंतजार करिए और छह महीने इंतजार करने के बाद फिर आपको भारत की नागरिकता दे दी जाएगी। इसी के साथ साथ आगे बात कर लेते हैं आर्टिकल सात। आर्टिकल सात की बात करें तो इसमें कहा गया है कि पाकिस्तान में कुछ प्रवासियों की नागरिकता के अधिकार, ठीक है। अब इसमें क्या कहा गया, इसमें यह बताया गया कि 1 मार्च 1947 के बाद गया हो लेकिन वापस आ जाए तो छह माह का रजिस्ट्रेशन के बाद नागरिकता। अब क्या हुआ कि भाई कुछ लोग जो भारत से पाकिस्तान गए थे तो उनके लिए क्या बताया गया कि अगर आपका मन वहाँ नहीं लग रहा है, आपको वापस आना है तो आप वापस आ जाइए, लेकिन क्या कहा गया कि भाई 1 मार्च उन्नीस के उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद गया हो और छह माह के रजिस्ट्रेशन के लिए छह माह आप वापस आइए और छह महीने का रजिस्ट्रेशन पूरा करिए, परमिट पूरा करिए और फिर हम आपको नागरिकता दे देंगे। अब देखिए आर्टिकल 8 को लेकर के बात करें तो आर्टिकल 8 में क्या कहा गया है कि भारत के बाहर रहने वाले भारतीय मूल के कुछ व्यक्तियों के नागरिकता के अधिकार। अब देखिए बहुत से लोग भारत से बाहर जाते हैं दूसरे देश काम करने के लिए, या अगर हम बात करें किसी विजिट के लिए, या जो भी चीजें रहती हैं, ठीक है। और बहुत सारे आपने देखा होगा साइंटिस्ट, डॉक्टर जो भारत से दूसरे देश में काम कर रहे हैं। तो अब उनके लिए क्या कहा गया कि कोई भी व्यक्ति जिसके माता या पिता, जिसके या दादा या दादी, है ना, जन्म भारत सरकार अधिनियम 1935 जैसे कि बताया गया भारत में हुआ था, जो आमतौर पर भारत के बाहर किसी भी देश में रह रहे हैं, इस प्रकार परिभाषित भारत का नागरिक माना जाएगा। तो वो भी क्या होंगे, वो भी भारत के नागरिक माना जाएँगे। भाई अब काम करने गए हैं, आप काम करिए, तो सब कुछ सारी चीजें हैं। लेकिन फिर उसके बाद क्या बताया गया कि अगर आपके पेरेंट्स या फिर अगर आपके दादा दादी वो क्या है भारत में जन्मे हैं तो आपकी नागरिकता बनी रहेगी। इसी के साथ बात करी गई है अनुच्छेद 9 में, जिसमें क्या बताया गया कि स्वेच्छा से किसी विदेशी राज्य की नागरिकता प्राप्त करने वाले व्यक्ति नागरिक नहीं होंगे। स्वेच्छा यानी कि अपनी इच्छा से अगर आपने किसी दूसरे देश की नागरिकता ले ली तो फिर आप भारत के नागरिक नहीं रहेंगे। तो आर्टिकल 9 में यह बताया गया है कि अगर अपनी मर्जी से आपने किसी दूसरे देश की नागरिकता ले ली है, आप दूसरे कंट्री के सिटीजन हो गए हैं, तो फिर आप भारत के नागरिक नहीं रहेंगे। इसी तरीके से बात करी गई है आर्टिकल 10 में कि नागरिकता के अधिकारों की निरंतरता। अब इसमें क्या कहा गया कि पूर्वगामी नियमों के तहत भारतीय नागरिक बने हुए व्यक्ति सांसद द्वारा बनाए गए किसी भी कानून के अधीन वैसे ही नागरिक रहेगा। देखिए, किसी की भी नागरिकता ऐसे ही नहीं रद्द की जा सकती। तो उसमें क्या बताया गया कि अगर आपने कोई गलत काम ना करा है ना, जो सांसद ने कानून बना रखे हैं, अगर आप उसके अगेंस्ट जाते हैं, ठीक है, कुछ ऐसा गलत काम करते हैं, तो वहां पे नागरिकता छीनने का अधिकार है, वरना ऐसे नहीं कर सकते आप, किसी की भी नागरिकता ऐसे कैंसिल नहीं करी जा सकती। फिर हम बात कर लेते हैं अनुच्छेद 11 को लेकर के, जिसमें क्या बात करी गई कि सांसद कानून द्वारा नागरिकता के अधिकार को विनियमित करेगी। अब क्या करेगा भाई, अगर सांसद के पास तो ये पावर है कि वो constitution में बदलाव कर सकती है, तो नागरिकता को लेकर के अगर कोई कानून बनाना हो तो ये सांसद के पास, पार्लियामेंट के पास ये पावर है कि वो उसमें बदलाव कर सकती है। और ये काम कौन सा मंत्रालय करता है ये आपसे कई बार एग्जाम में पूछा है, तो आपको ध्यान रखना है कि जो होम मिनिस्ट्री होती है वो इसमें फेरबदल कर सकती है। सो गाइस, ये थे आपके citizenship को लेकर के आर्टिकल, article 5 से लेकर के आर्टिकल 11। मैंने इस टॉपिक को इसलिए कवर करा है क्योंकि आप करंट में देख ही रहे हैं कि बहुत सारी चीजें चल रही हैं, लोग India से पाकिस्तान जा रहे हैं, पाकिस्तान से India जा रहे हैं, तो उसके तहत यहाँ पे जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बनते हैं वो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से यहाँ से इंपॉर्टेंट निकलते हैं। तो गाइस, जब तक के लिए thank you and all the very best for your examination.